नया साल बस आने ही वाला है। इस नया साल में कई राशियां ऐसी हैं जिनके घर चट मंगनी और पट विवाह हो जाएगा। दरसल इन सभी रासियों के उपर नया साल में विवाह का प्रवल योग बन रहा है। जो दिशाचारी पंडित सक्त्रुग्न जहां ने बताया कि नया साल में ग्रह और नक्षत्र के इस्तिती बदलने वाली है। ऐसे में सभी बारह रासियों के उपर इसका प्रवाव पढ़ने वाला है। पर कई राशियां ऐसी हैं जिनका इस नया साल में विवाह का योग बन रहा है। विवाह के कुंडली में गुरू और सुक्र का भाव होना जरूरी है। और इस नया साल में पंच राशियों के कुंडली में शुक्र और गुरू होंगे। कर दो कर दो कर दो दरसल इस नए साल में मेश राशी और शिंग राशी के जातकों के कुंडली में गुरू और शुक्र विराजमान हैं ऐसे में इन तीनो राशी के जातकों के लिए विवाह का प्रबल योग बन रहा है जो थ्याचारी सत्रुकनाचारी कहते हैं कि इन सभी रासियों के घर में शादी के प्रबल योग हैं और उनके घर में शहनाई बजेगी जीवन साथी के साथ विवाह के रिष्टे जादा मजबूत होंगे मेश रासि के चातक को प्रेम विवाह में सफलता भी मिल सकती है जबकि विष्व रासि के चातक भी इस साल विवाह के बंधन में बंध सकते हैं उनका कहना है कि सिंग रासि के चातक के प्रेम संबंध के मामले में वरवधू के घरवालों की सहमती मिल सकती है गुरू और सुक्र मजबूत होने के कारेनम सभी के विबाग का योग बन रहा है इसके अलावा धनू राशी और मिन राशी के चातक के भी साधी को लेकर आरे सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी जमुई से लोकल इटीन के लिए गुलसन कर्शिप की रिपोर्ट